लाक्स हैड नॉट के लिए जहां नॉट का स्ट्रैंड आगे रहेगा सेंटर पाने के लिए कॉड को हाफ में फोल किया पीछ में ज़र लूप बनेगा यही सेंटर है इस लूप को इस वुडन डाल के पीछे से होते हुए उपर से स्लाइड करें और दोनों नीचले हिस्सों को आगे छोड़ दें और दोनों नीचले हिस्सों को इस लूप से पीछे से पुल कर लें और टाइटली सिक्योर कर दें reverse lax head knot के लिए जहां knot का strand पीछे रहेगा पहले की तरह center loop ढूनने पर अब नीचे से उपर होते हुए loop को down के सामने pull करें सामने से दोनों निचले हिस्सों को loop से pull करें और tightly secure कर दें धरसल reverse lax head knot कुछ और नहीं बलके पीछे से देखा गया lax head knot है जैसे ये left side lax head knot है को जब घुमाएंगे तो जैसा दिखेगा वो right side में है जो reverse lax head knot है आप कोई ring भी use कर सकते हैं ऐसे knots बनाने के लिए सेम इसी तरह lax head knot बनाएं और इसी तरह reverse lax head knot भी बन गया आगे से knot ऐसा होगा और पीछे से ऐसा खोई भी object यूज कर सकते हैं जिस प्रकार उसे घुमाएंगे actual strand आगे या पीछे रहेगा lax head knot को जल्दी बनाने के लिए center loop मिलने पर loop को इस तरह आगे फोल्द करें जो gaps बनेगा एक end से दूसरे end तक डाउल इंसर्ट करें और knot को टाइटली सिक्योर करें दूसरा फास्टर तरीका है center loop मिलने पर इस तरह आगे फोल्द करें और lax head knot बन गया यह wooden dal को इस लूप में धीरे से slide कर दे और बन गया running lax head knot के लिए जो commonly use करते हैं wall hangings को layer करने के लिए इसके लिए cord की एक लंबी piece चाहिए wooden dal के पीछे से होते हुए उपर से slide करें छोटी tail end को cross करें wooden डाल के पीछे से होते हुए उपर ले जाएं और loop से नीचे लाएं धीले पन को हटाते हुए tightly secure करें इस wooden डाल के दूसरे और जाते हुए same वही repeat करेंगे cord को उपर से डाल के पीछे से होते हुए running strand को cross करें डाल के पीछे से उपर ले जाएं फिर loop से नीचे और knot tight कर दें ये बड़े projects में काफी use होता है Vertical Lux Head Knot के लिए ये दो Lux Head Knot हैं जो के horizontal हैं इन चारों strands में से बाहरी दोनों strands working cords हैं और बीच के दोनों filler cords OEB side का working cord लें बीच के filler cords के उपर से नीचे होते हुए loop से पास करें और knot को tightly secure कर दें एक complete vertical Lux Head Knot के लिए इसे दुबारा repeat करना होगा पर same उपर से नीचे नहीं बलकि इस बार exactly opposite होगा filler cords के नीचे से उपर होते हुए loop में से पास करें और knot secure कर दें अब right side में एक complete vertical Lux Head Knot बन गया यहां clearly देख सकते हैं difference उपर के horizontal Lux Head Knot और side के vertical Lux Head Knot उसी तरह जब left side का working cord लें बीच के filler cords के उपर से नीचे लूप से पास करते हुए knot को tight कर दें दुबारा करें पर same नहीं होगा जस इसका उल्टा करें filler cords के नीचे से उपर लूप से पास करते हुए knot करें इसी तरह आसानी से बनाते रहे vertical Lux Head Knot बंच करें आसरे बस्त कर देंडर करते हैं बार के बहुत है, के लिए दुए करीयों तेंडर बाला के लिए्चे है तरह इस स्थेफं़ के लिए जोबेगा इस विए। इस एम ऐस प्याव अभाश्वीग ऑबेगा उन से आपकते हैं